दोस्तो हमारे हिंदु धर्म में किसी भी स्त्री का एक से ज़्यादा पती होना गलत माना जाता है लेकिन फिर भी आज से हजारों साल पहले महाभारत युग में द्रौपदी ने पांच पुर्शों से विवाह किया था ऐसे में ये सोचने वाली बात है कि आखर उस समय ऐसी क्या मजबूरी आन पड़ी थी कि द्रौपदी को पांच पुर्शों से विवाह करना पड़ा था और सबसे जरूरी द्रौपदी ने अपने पांच पतियों के साथ पतनी धर्म कैसे निभाया दोस्तो द्रौपदी से जुड़े ऐसे कई सवाल हैं जो उसके चरित्र पर प्रश्ण चिन लगाते हैं अगर आप भी द्रौपदी के जीवन से जुड़े रहस्यों को जानना चाहते हैं तो वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिएगा वीडियो काफी जादा इंटरस्टिंग होने वाली है इसलिए अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटा फट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको म पिलती रहे तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों महाभारत के अनुसार द्रौपदी के जन्म से पहले द्रौपदी के पिता राजा दुरुपद और गुरुदोर्णाचारे के बीच एक घंगोर युद्ध हुआ था इस युद्ध में गुरुदोर्णाचारे ने राजा ज़ुजन किया। उस वक्त यक्की वेदी के मद्ध भाग से एक पुत्र के साथ साथ एक अनन्त सुन्दरी कुमारी कन्या भी प्रकट हुई। इस कन्या के नेत्र कमल के समान बाल गुंगराले और उसका रंग सामला था। ब्राह्वनों ने जब उस दिव्य कन्या को देख तो उन्होंने कहा यह कण्या रूपवान होने के साथ साथ कृष्ण वर्ण की है इसलिए इसका नाम कृष्ण होगा दोस्तो द्रौपदी इसलिए भी द्रौपदी कहलाई क्यूंकि उसका जन्म राजा दुरुपद की पुत्री के रूप में हुआ था दोस्तो राजा दुपत के मन में द्रोणाचारी के प्रती जबर्दस्त नफरत की भावना थी और अपनी इनी नफरत के भावों को उन्होंने द्रौपदी के मन में भी बच्पन से कूट-कूट कर भर दिया था द्रौपदी भी राजा दुपत की तरह बदले की आग में जल रही थी और मनी मन ऐसी तरकीबे सोचती रहती जिससे वह अपने पिता के अपमान का बदला द्रोणाचारी से ले सके लेकिन द्रोणाचारी हस्तनापर राज के संरक्षन में थे द्रोणाचार्य को नीचा दिखाने के लिए राजा दुरुपद को एक शक्ती शाली गटबंधन की आवश्चता थी इसलिए जब दुरुपदी विवाह के योगी हुई तो राजा दुरुपद ने दुरुपदी के स्वयमवर का आयोजन किया हाला कि कृष्चन जानते थे कि धर्म की स्थापना के लिए दुरुपदी का विवाह अरजुन से होना जरूरी है इसलिए दुरुपदी के स्वयमवर के पहले से ही वह राजा दुरुपद के महल में आकर रहने लगे थे कहा जाता है इस दोरान द्रौपदी की भगवान कृष्ण से काफी अच्छी मित्रता हो गई थी यहां तक कि द्रौपदी ने भगवान कृष्ण से विवाह करने के क्षावी जाहिर की थी जिस पर श्रीकृष्ण ने यह कहते हुए मना कर दिया था कि वासर्फ ऐसी इस्त्री से ही विवाह करेंगे जो उनके लक्ष के प्रती पूरी तरह समर्पित होगी यानि धर्म कि स्थापना के कारे में उनका पूरी तरह से साथ देगी उस स्त्री की कोई भी स्यन या राजनितिक मन्शा नहीं होनी चाहिए कहते हैं उस वक्त भगवान सुरे कृष्ण ने द्रौपदी को खुश करने के लिए या भी कहा था कि तुम एक महानस्त्री हो तुम्हारे जैसी महानस्त्री के मैं योग्य नहीं हूँ दोस्तो जब द्रौपदी के स्वयंबर का आयोजन हुआ तो उस वक्त पांचो पांडव, युधिश्टर, भीम, अर्जुन, नकुल और सहदेव ब्रामन वेश में बनवास काट रहे थे वे अपनी मा के साथ एक गरीब कुमार के घर में रह रहे थे और विक्षाटन पर ही जीवित थे जिस दिन द्रौपदी का स्वयंबर था उस दिन भी पांचो पांडव, ब्रामन के वेश में विक्षा मांगने के लिए निकले हुए थे तब ही उन्हें कहीं द्रौपदी के स्वयंबर का पता चला तब अर्जुन ने अपने भाईयों से स्वयंबर में भाग लेने की ख्षाज़त आई जिसकी बाद पांचो पांडव, ब्रामन के वेश में ही स्वयंबर में पहुँच गए यहां स्वयंबर की शर्थ के अनुसार जो भी धनुर्दर उपर घूमती हुई मचली की परचाई को नीचे रखे तेल की कढ़ाई में देखकर उसकी आँख को भेद देगा, उसी के गले में माला डाल कर द्रौपदी उससे विवाह करेगी अर्जुन एक स्रिष्ट धनुर्दर थे, इसलिए उन्होंने मचली की आँख को भेद कर स्वयंबर की शर्थ को जीत लिया और द्रौपदी को अपनी पत्नी बना कर उसे अपने साथ अपने आश्रम ले आए अब यहां आप में से बहुतों के मन में ये सवाल आ रहा होगा कि जब स्वयंबर में द्रौपदी को अर्जुन ने जीता था और द्रौपदी का विवाह अर्जुन से हुआ था तो फिर वह पांडवों की पत्नी कैसे बनी दोस्तो दरसल हुआ यूँ कि जब अर्जुन सेहित बाकी पांडव द्रौपदी को लेकर आश्रम लोटे तो इस वक्त कुंती खाना बना रही थी अर्जुन ने दरवाजे पर ही खड़े होकर कुंती से कहा मा देखो हम क्या लाए हैं तब कुंती ने बिना देके ही यह कह दिया जो भी लाए हो पांचो भाई आपस में बाट लो दोस्तों यहां कुंती की भी गलती नहीं थी क्योंकि रोजाना पांडव को दिन बर भिक्षा करके जो कुछ भी मिलता उसे वे अपनी मा कुंती के सामने लाकर रख देते थे जिसे कुंती सभी में बराबर बाट देती थी इसलिए हर रोज की तरह जब उस दिन भी अरजुन द्रापदी को लेकर आए और उन्होंने अपनी मा से कहा कि देखो मा आज हम लोग आपके लिए क्या लाए हैं तो उस दोरान कुंती घर के काम में व्यस्त थी इसलिए उन्होंने बिना देखे ही ये क्या दिया कि जो भी लाए हो उसे पांच भाई आपस में बराबर भाट लो हाला कि अपनी मा की ये बात सुनकर सभी पांडव भाई सकते में आ गए और जब कुंती ने भी एकदम शांती महसूस की तो उसने पीछे मुड कर देखा जहां उसे अपनी भूल का एसास हुआ उन्होंने अपने पुत्र धर्म राज युद्ष्टिर से कहा कि इसका कोई ऐसा उपाय निकालो जिससे द्रौपदी का कोई भी अनर्थ ना हो और मेरे मूँ से निकली बाद जूटी ना हो हाला कि जब इसका हल युद्ष्टिर भी ना निकाल पाए तब पांडव अपनी मा की बात का मान रखते हुए द्रौपदी से विवाह करने के लिए तयार हो गए लेकिन जब इस बात का पता राजा दुरौपद को चला तो वे काफी परिशान हो गए राजा दुरौपद की चिंता को दूर करने के लिए महरशी व्यास ने राजा दुरौपद को दुरौपदी के पुर्व जन्म की कहानी बताई महरशी व्यास ने बताया कि दुरौपदी अपने पुर्व जन्म में एक रिशी कन्या थी वरूपवती होने के साथ साथ गुणवती और सदाचारणी भी थी लेकिन पूर्वजन्म के कुछ कर्मों के कारण द्रौपदी का विवाह नहीं हो पा रहा था इसलिए द्रौपदी ने भगवान शिव की घोर तपस्या की और इस तपस्या से प्रसंद नहो कर शिव जी ने द्रौपदी को मन चाहावर मांगने के लिए कहा तब द्रौपदी ने सूचा कि एक वर्दान से उसकी सब एक्षाएं पूरी नहीं होंगी इसलिए उसने घुमा फिराकर महादेव से वर्दान मांगा द्रौपदी ने महादेव से कहा हे प्रभू मेरा विवा किसी ऐसे व्यक्ति से हो जो धर्म का सबसे वड़ा ज्याता हो जो सबसे अधिक बलवान हो जो किसी विद्या में कौशल हो जिसे नचत्रों का ज्यान हो और जो सबसे अधिक सुन्दर हो द्रौपदी ने चलाकी दिखाते हुए यहां पांच वर्दान को एक वर्दान बना कर मांगा हाला कि महादेव द्रौपदी के मन की बात को समझ गये थे लेकिन उन्होंने द्रौपदी को पहले ही मन चाहा वर्दान देने का वचन दे दिया था इसलिए महादेव ने द्रौपदी से कहा कि तेरी चालाकी को मैं भली भाती समझ चुका हूँ इसलिए अब तुझे अगले जनम में एक नहीं पांच पती मिलेंगे ये सुनकर द्रौपदी चिंतित हो जाती है और महादेव से प्रार्थना करती है कि है प्रभू मैं आपके कृपा से केवल एक ही पती चाहती हूँ इस पर शिव जी ने कहा मेरा वर्दान व्यर्थ नहीं जा सकता इसलिए तुझे पांच पती ही प्राप्त होंगे भगवान शिव के वर्दान स्वरूप द्रौपदी को इस जनम में पांच पती प्राप्त हुए है दोस्तो इस कहानी को सुनने के बाद राजा दौपद अपनी बेटी द्रौपदी का विवाह पांचो पांचो पांडवों के साथ करने को राजी हो जाते हैं हलाकि द्रौपदी अभी भी पांचो पांडवों से विवाह करने को तयार नहीं थी लेकिन फिर द्रापदी इस शर्थ के साथ तयार हो गई कि पांचों पांडव भाई आगे जाकर जिस किसी से भी विवा कर सकते हैं लेकिन रानी का स्थान केवल द्रापदी को ही मिलेगा का जाता है कि द्रौपदी के इस शर्थ को मानने के लिए पांडव तैयार हो गए थे जिसके बाद सबसे पहले द्रौपदी का विवा सबसे बड़े भाई युधिश्टर के साथ किया गया और उस रात द्रौपदी ने युधिष्टर के साथ अपना पत्नी धर्म निभाया उसके अगले दिन द्रौपदी का विवा भीम के साथ हुआ द्रौपदी ने भीम के साथ अपना पत्नी धर्म निभाया इस तरह द्रौपदी की शादी बाकी भायों से भी की गई और सभी के साथ उसने अपना पत्नी धर्म निभाया अब यहां सोचने वाली बात यह है कि जब द्रौपदी का विवास सबसे पहले युधिश्टिर से हुआ और द्रौपदी ने उसके साथ अपना पत्नी धर्म निभाया तो फिर बाकी पांडव भायों के साथ द्रौपदी ने अपना पत्नी धर्म कैसे निभाया तो दोस्तो दरसल द्रौपदी हर बार पत्नी धर्म निभाने में समर्थ थी क्योंकि द्रौपदी को महरश्री वेद व्यास से आजीवन कौमारे यानि कुमारे पन का अशरवाद मिला था इसलिए जब भी द्रौपदी पांडवों में से किसी एक भाई के साथ समय वितानी के बाद दूसरे भाई के पास जाती थी तो द्रौपदी वापस से कुमारी हो जाती थी कहते हैं पांचो पांडव की विवाह के बाद एक दिन देवरिश्री नारद पांडवों से मिलने आए और पांडवों के भविष्य को लेकर चिंता जटाते हुए धर्मराज, युधिष्टर और अन्ने पांचो पांडवों से कहते हैं कि द्रापदी तुम पांच भाईयों की पत्नी है इसलिए तुम लोगों को द्रापदी को लेकर नियम बना लेना चाहिए कि कौन भाई कितने वक्त तक द्रापदी के साथ समय व्यतीत करेगा नारद मुनी की ये बात सुनकर धर्मराज, युधिष्टर नारद मुनी से कहते हैं कि हे प्रभू हम पांचो भाईयों में आज तक कभी भी द्रापदी को लेकर कोई मन मुटाव नहीं हुआ और फिर मुझे पूरी उम्मीद है कि भविष्टर में भी हमारे बीच ऐसा कुछ नहीं होगा लेकिन हम आपकी बात नहीं टाल सकते इसलिए मैं द्रापदी को लेकर आज ही नियम बनाऊंगा महरश्री नारत के जाने के बाद धर्म राज इधिश्टर नियम बनाते हैं कि द्रापदी हर साल पांडवों में से किसी एक के साथ ही समय व्यतीत करेंगी यानि द्रापदी एक साल तक केवल एक पांडव की पत्नी बन कर रहेंगी साथ ही जिस समय द्रापदी अपने कमरे में किसी एक पांडव के साथ होंगी उस वक्त उनके कमरे में कोई और पांडव प्रवेश नहीं करेगा यदि कोई पांडव गलती से भी इस नियम को तोड़ता है तो उसे सजा के तौर पर एक वर्ष के लिए बन में जाकर ब्रह्म चर्य का पालन करते हुए बिताना होगा दोस्तों कहा जाता है कि एक बार अर्जुन एक ब्रामर की मदद के लिए ना चाहते हुए भी द्रापदी के कमरे में प्रवेश कर जाते हैं दोस्तों आज भले ही लोगों की बीच बड़े छोटे का लिहाज नहीं है लेकिन द्वापर युग में अपनों से बड़ों की बातों का मान रखना हर इंसान का करतव्य होता था और इसलिए पांचों पांडव ने धर्म के मार्क पर चलते हुए हमेशा अपने बड़ों की बात का मान रखा तो दोस्तों वीडियो में फिलहाल इतना ही उम्मीद है कि अब आप समझ गये होंगे कि द्रापदी पांडवों से कैसे संबंध बनाती थी कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और इस तरह के और भी अमीजिंग और इंट्रिस्टिंग वीडियो देखते रहने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें थैंक्स पर वाचेंग